मित्रों, इस श्लोक में हमें यह संदेश दिया गया है कि हम अपनी दृष्टि को, अपने विचार को परिपक्व रखें, समदृष्टि रखें। श्लोक इस तरह से है। Maatrivat Pardaareshu Pardravyeshu Loshthvat Aatmavat Sarvbhuteshu यः पश्यति स पंडितः। इसका अन्वय हम इस तरह से करेंगे। यह परदारेषु मातृवत् पश्यति, यह परद्रव्येषु लोष्ठवत् पश्यति और यह सर्वभूतेषु आत्मवत् पश्यति सः पंडितः अस्ति। इसका सरलार्थ इस तरह से है, जो पुरुष पर स्त्रियों को माता के समान देखता है, जो मनुष्य दूसरे के धन को मिट्टी के ढेले के समान देखता है और सब प्राणियों को अपने अनुरूप देखता है, वही पंडित है। इस श्लोक का यह भाव है कि इस संसार में पंडित यानी ज्ञानी ध्यानी बहुत हैं, जो दूसरों को खूब उपदेश देते हैं, दूसरों में कमी देखते हैं पर अपनी कमियों को, अपनी बुराइयों को नहीं देखते। नियत में कहीं न कहीं खोट रहती है। इसीलिए इस श्लोक में कहा गया है कि जो पर नारी में मां बहन जैसा रूप देखता है, जो पर संपत्ति को मिट्टी के समान बेकार समझता है एवं सभी को अपने समान ही देखता है, वास्तव में वही सच्चा ज्ञानी होता है। आज के समाज में कई बहुरूपीय ज्ञानी हैं, हमें परख कर ही उन पर विश्वास करना चाहिए। एक नए श्लोक के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।